नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम कोई रेसिपी लेके नहीं आए हैं। तो ये है एक तरह से डायबिटिक पेशेंट के लिए एक चूर्ण, जो कि हमारे ब्लड शुगर को बहुत ही कंट्रोल में रखता है। तो जैसे ये मेथी दाना हो गया है, तो मेथी दाना भी है हमारे शुगर के लेवल को बहुत ही कंट्रोल करता है। तो इसका सेवन तो हमें ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। और इसके साथ हम आज मिलाएंगे ये जामुन का गुठली। तो जामुन का जो बीज है इसे भी हम सुखा करके यूज कर सकते हैं या बाज़ार में बहुत ही इजीली मिल जाता है। तो इस तरह से ये जामुन का गुठली हुआ, ये हो गया अजवाइन। तो ये भी हमारे रक्त को मीठा जो होता है हमारा रक्त, तो उसे ये तीखा करता है, यानी ये बहुत ही तेज़ होता है। साथ में ये है करेला। तो करेला को भी हमने धो के साफ करके कट करके इसे सूखने के लिए दे दिया, ये सूख चुका है। ग्राम में बोले तो डेढ़ सौ ग्राम होगा, तीन करेला था जिसे हमने बारीक बारीक कट करके सुखा लिया है। और ये है दालचीनी। तो दालचीनी भी है हमारे शुगर को बहुत ही कंट्रोल करता है। तो दालचीनी की मात्रा थोड़ा कम डालें आप। और इन पांचों चीज़ों को मिला करके आज हम एक चूर्ण बनाएंगे कि जो कि हमारे शुगर पेशेंट लोगों के लिए, यानी जिन्हें शुगर है, diabetes है, तो उन लोगों के लिए बहुत ही कारगर है ये। सबको पता है कि इसका तो कोई अस्थाई इलाज नहीं है, लेकिन हाँ, इसको कंट्रोल में हम रख सकते हैं। तो सबसे पहले मेथी दाना को हम थोड़ा रोस्ट करेंगे। तो एक मिनट तक पहले इसे रोस्ट कर लेंगे। इससे क्या होता है कि आसानी से ये पिस जाता है। और ये थोड़ा हो गया तो अब इसमें हम अजवाइन डाल देंगे। तो हमने अजवाइन को, मेथी दाना को, सबों को धो के अच्छी तरह से सुखा लिया है। तो घर में जब बनाना है तो साफ़ सफाई का तो बहुत ही ध्यान देना चाहिए। तो इस तरह से हम इसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे और ज़्यादा हमें नहीं करना है, इसे जलाना नहीं है, बिल्कुल हल्का सा रोस्ट करना है। गैस को कर देंगे बंद और इसी पैन में ही हम इसे चलाते रहेंगे ताकि ये जले नहीं। तो इस तरह से ये ठंडा करने के लिए रख देंगे हम प्लेट में। तो जब हमारा ठंडा हो जाएगा मेथी और अजवाइन, तब इसे हमें पीस लेना है। तो ये मिक्सी ग्राइंडर में ही पीसेगा।
अब इसके बाद अब हम डालेंगे ये दालचीनी का जो है, उसे हमें छोटा छोटा टुकड़ा कर लेना है, जिससे कि हमें पीसने में आसानी हो। और ये जो जामुन की गुठली ये भी अच्छी तरह से सूखा हुआ है। अब ये करेला है तो इसे भी हमने धूप में कट करके सुखा लिया था। तो ये करेला है तो इसे भी डाल देंगे तो ये भी हमारे ब्लड शुगर को बहुत ही कंट्रोल रखता है। बहुत लोग इसका जूस भी पीते हैं। तो ये पाउडर फॉर्म में है ये तो इसे हमें अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेना है। तो ये तो पीस गया है, पर बहुत बारीक नहीं पिसा है तो इसे हमें स्ट्रेनर से छानना होगा। बारीक छन्नी से हमें छान लेना होगा और बाकी जो मोटा पार्ट होगा उसे भी हम बार बार पीस लेंगे और पीस करके फिर छान लेंगे। तो थोड़ा तो मेहनत है दोस्तों, अब क्या किया जाए, मेहनत तो है। तो इसे एक दिन अगर हम मेहनत करेंगे तो ये जितना है पाउडर, ये हमारा एक महीना आराम से एक लोगों के लिए चलेगा। तो रोज़ दिन सिर्फ एक चम्मच हमें लेना है गुनगुने पानी के साथ। तो ये बहुत ही हमारे शरीर में बहुत ही फ़ायदा करता है, हमारे शुगर को बहुत ही कंट्रोल रखता है। सबों को पता है कि शुगर तो जल्दी ठीक होता नहीं है, इसका कोई अस्थायी इलाज नहीं है, लेकिन हम इसे कंट्रोल रह करके रख करके एक बेहतर जीवन जी सकते हैं हम लोग। आयुर्वेदिक में बहुत सारा जड़ी बूटी है जिसका सेवन करके लोग अपना ब्लड शुगर को लेवल को कंट्रोल में रखते हैं और इसका कोई दुष्प्रभाव भी नहीं होता है। तो जैसे कि मेथी हो गया, अजवाइन हो गया, जामुन का बीज हो गया, करेला, दालचीनी है, सहजन के पत्ता है, नीम का पत्ता है। तो इस तरह से नीम का छाल है, लोग बहुत तरह का चीज़ यूज़ करते हैं। पर ये कम से कम तीन से चार चीज़ का सेवन अगर रोज़ करे तो शुगर बहुत ही कंट्रोल में। और ये जो बचा है इसे फेंकना नहीं है, इसे हम रात को एक गिलास पानी में एक चम्मच डाल के ढक देंगे और सुबह इसका हम पानी पी सकते हैं। तो देखिए, देखते देखते हमारा जो है ये पाउडर बन करके तैयार हो गया है। अब इसे किसी डब्बे में बंद करके रखना है हमें। और आप अगर इतना लें तो दो टाइम लें, सुबह शाम। अगर एक टाइम लेना हो तो आप एक बड़ा चम्मच लीजिए गुनगुने पानी में और नियमित रूप से लीजिए तो ज़रूर ही फ़ायदा होगा। इस तरह हमने एक छोटे से डब्बे में बंद कर लिया है।
तो ये जादू का चूर्ण है। तो इस तरह से ये जो पाउडर है, ये बहुत ही कारगर होता है। तो ये पूरा हमारा एक महीना चल जाता है। अगर एक दो दिन छूट गया तो छूट भी गया। तो इस तरह से एक गिलास गुनगुना पानी है और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच पाउडर। कुछ लोग चूर्ण बोलते हैं, कुछ लोग churan बोलते हैं, जो भी बोले आप, लेकिन है तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद पाउडर। तो इस गुनगुने पानी में हम एक बड़ा चम्मच डालेंगे और अच्छी तरह मिक्स करके इसे पी लेंगे। तो ये तैयार हो गया है पीने के लिए। तो ये है तो बहुत अभी गर्म। तो इस तरह से आप इसे चूर्ण को बनाइए और महीनों सेवन कीजिए। मैं सबों को नहीं बोल रही हूँ, जिन्हें suger है, जिन्हें diabetes है, वो इसका सेवन करें और इस तरह से आप इसे बना के रख सकते हैं और अपने जीवन को थोड़ा बेहतर बना सकते हैं, अपने suger को कंट्रोल में रख सकते हैं दोस्तों। तो आज मैं नहीं बोलूँगी कि आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, नहीं बोलूँगी और आप इसे ज़रूर यूज़ कीजिए। धन्यवाद।